जय जिनेंद्र। आज हम बनाएंगे sargava ki sabji। Simple और इजी रेसिपी के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कई बार ऐसा होता है कि हम हरी सब्जियां तो बहुत खाते हैं, पर सरगवा या इसे सहजन भी कहा जाता है, तो ये थोड़ा कम खाया जाता है। पर अगर इसके बारे में अगर हम सिर्फ इतना सा जान लें कि अगर विटामिन्स का सप्लीमेंट अगर नहीं लेना है आपको, तो सिर्फ हफ्ते में एक या दो बार इसे खा ले तो विटामिन्स की गोली नहीं खानी पड़ेगी। तो यही सिंपल सी सब्जी है और बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से बन जाती है। और इसे अच्छी तरह से धोने के बाद इस तरह से काट लेना है। सरगवा में तो बहुत सारे विटामिन्स है, जैसे कि विटामिन ए है, सी है, कैल्शियम है, प्रोटीन है, सब कुछ है। फिर भी जब भी आप सब्जी बनाए तो एक हरी मिर्च का यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि ये भी विटामिन सी से भरपूर है और सब्जी भी इससे टेस्टी बनती है। तो चलिए अब बनाना शुरू करें। यहाँ पर मैंने गैस ऑन कर दिया है और ये भी टाइम सेवर कुकर जिसे मैं कहती हूँ, ये बहुत जल्दी इसमें कुक हो जाता है। मैंने वही लिया है और ये बेसन वाली सब्जी है तो तीन चम्मच जितना ऑयल लिया है मैंने। इसमें डाला है मैंने राई, जीरा, हींग, हल्दी, लाल मिर्च। और अब डाल देंगे कटे हुए सरगवा की सींग और हरी मिर्च और डाल देंगे आधा ग्लास पानी। मैं तो sargava ki sabji इसी तरह से बनाती हूँ कि पहले ही ऑयल डालकर इसमें सारे मसाले डालकर सरगवा डालकर फिर इसे कुक करती हूँ, ताकि सरगवा की सींग जब हम चूसने के लिए ले तो उसके अंदर भी ये सारे मसाले का टेस्ट अच्छी तरह से आए। और ये बहुत ही टाइम सेवर कुकर है, तीन मिनट में ही तीन से चार सीटी बजने तक इसे कुक करना है। इस तरह से कुक करने से हमारा टाइम भी बच जाता है और बहुत ही जल्दी से ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। तो अब चार सीटी बज गई है तो गैस को बंद कर देंगे और इसे दो मिनट तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। और तब तक जो पहले मैंने भी दिखाया है एक वीडियो में, बिल्कुल वही है। ये Roasted besan है, मैंने दो से ढाई चम्मच लिया है, उसका हम पानी डालकर पेस्ट बना लेंगे। Roasted besan है तो कुक होने में टाइम नहीं लगता है और पानी डालकर पेस्ट बनाने से जब भी हम सब्जी के अंदर बेसन डालेंगे तो गुठलियाँ नहीं होगी। तो हमें बिल्कुल इसी तरह से पेस्ट बना लेना है। और इस sargava ki sabji में बहुत से लोग छाछ या दही डालते हैं, पर मैं यहाँ पर नींबू का जूस डाल रही हूँ। आप दही छाछ अगर डालते हो तो नींबू ना डालें। और अब हमने जब तक बेसन का पेस्ट बना लिया तब तक तो ये ठंडा भी हो गए, तो अब इसे खोल कर देख लेते हैं और एक बार चेक कर लेते हैं कि sargava का सींग जो है वो अच्छी तरह से कुक हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हो कि ये इस तरह से प्रेस हो रहा है, मतलब बहुत अच्छे से ये कुक हो गया है।
इसे कभी ओवर कुक ना करें कि ये एकदम से गल जाए। और अब इसके अंदर जो हमने हरी मिर्च डाली थी, अब इसे हम निकाल लेंगे ताकि गलती से भी चूसने में ना आ जाए। हरी मिर्च डालने से एक सब्जी में तीखापन तो आ ही जाता है, टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। चलिए तो अब हम इसमें गैस ऑन कर देते हैं फिर से और बेसन डाल देते हैं। आपको यहाँ पर बेसन डालने से पहले ही आधे नींबू का जूस डालना है। मैं यहाँ पर डालना भूल गई थी तो अभी भी मैंने सारा बेसन नहीं डाल दिया है, तो अब मैं डाल देती हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नींबू या दही या छाछ का यूज़ करके आप ये सब्ज़ी बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब जो बाकी का बचा हुआ बेसन है वो अब हम फिर से डाल देंगे इसे और अच्छी तरह से चला लेंगे। तो अब ये हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट बन गई है। ये बेसन की सब्ज़ी है तो मैंने यहाँ पर तीन चम्मच जितना ऑयल लिया था, पर इतना भी ऑयल ना ले कि ये एकदम से ऊपर से दिखने लगे, क्योंकि ज़्यादा ऑयल भी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। और अब ये सब्ज़ी बन गई है, हम गैस को बंद कर देंगे और बाकी की सभी सब्जियों की तरह इस सब्ज़ी को भी हमें ढककर दो तीन मिनट तक इसे रखना है। और अब ये दो मिनट हो चुके हैं और अब आप देख सकते हो कि ये सब्ज़ी सर्व करने के लिए तैयार है। बेसन वाली कोई भी सब्ज़ी हो तो वो गर्मा गर्म ही अच्छी लगती है, पर कभी-कभी हमें लगता है कि हर सब्ज़ी बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। जब भी आप इस तरह से कुक करें तो पाँच से सात मिनट में ये बनकर तैयार हो जाती है। और जब आप ये सब्ज़ी खाएंगे तो आप देखेंगे कि ये सरगवा की जो फली है उसका टेस्ट जो अंदर तक मसाला गया है कुक करते समय, तो वो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपको ये बहुत ही इंस्टेंट और जल्दी से बनने वाली sargava ki sabji कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और हाँ, जब भी घर से बाहर जाए सोशल डिस्टेंस का ज़रूर ख्याल रखें। आप भी स्वस्थ रहे और फैमिली को भी स्वस्थ रखें। जय जिनेंद्र।